हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो MotoDocker. फ्रेंड्स, आपको पता है इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा हाइप चल रही है Toyota Hyryder के लिए और Grand Vitara के लिए। काफ़ी ज़्यादा वेटिंग इनकी इस टाइम पे चल रही है, बुकिंग काफ़ी हो चुकी है। मारुति ने खुद कंफर्म किया है कि अराउंड फोर्टी थाउजेंड बुकिंग इस टाइम पे Grand Vitara की हो चुकी है। इवन अगर हम Toyota Hyryder की बात करें, उसकी भी काफ़ी ज़्यादा बुकिंग मिली है, लेकिन 50% जो बुकिंग मिल रही है वो आपके स्ट्रॉन्ग hybrid वाले इंजन के लिए मिली है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि उसके अंदर आपको माइलेज मिल जाती है। लेकिन पॉइंट ये उठता है कि अभी तक इनका price तो आया है नहीं मार्केट के अंदर। अगर हम बाकी इसके जो कंपटीटर की बात करें, Creta की और Seltos जो मेन कंपटीटर हैं, उनकी काफ़ी ज़्यादा सेल्स होती है, लोग उनको काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं। क्या इस गाड़ी के आने से क्या सारे के सारे लोग इस साइड भागेंगे? आपको क्या लगता है कि ये जो दोनों गाड़ियाँ क्या सच में वैल्यू फॉर मनी होने वाली है? रही बात सेफ्टी की, अगर, अगर हम सेफ्टी की बात करें तो Seltos और Creta ने कुछ खास परफॉर्म किया नहीं है, लेकिन क्या इसकी भी तो कोई रेटिंग आई नहीं है। अब अगर हम बात करें Features की, मुझे नहीं लगता कि पर्सनली मैं बता रहा हूँ कि जो Features इस टाइम पे Seltos और Creta देती हैं, जो क्वालिटी देती है खासकर interiors के अंदर, वो इस गाड़ी के अंदर हैं। इसके अंदर प्लास्टिक जो यूज हो रखा है वो बेसिकली आपको मारुति की कार्स की याद दिलाता है। तो क्या ये हाइप की वजह से आपको ये बुकिंग करनी चाहिए, क्या आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए? आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। दूसरा पॉइंट ये है, अगर हम इंजन पावर की बात करते हैं तो इस टाइम पे इसके पास दो इंजन आ रहे हैं। एक neodrive जो आपका Brezza वाला इंजन होगा जिसकी पावर है 103 हॉर्स पावर। जो दूसरा वाला इंजन है उसके अंदर आपको स्ट्रॉन्ग hybrid मिल जाता है, लेकिन उसकी खुद की पावर 92 हॉर्स पावर है। मोटर उसके दोनों की कंबाइंड पावर निकल के आती है 115 हॉर्स पावर और टॉर्क निकल के आता है 141 न्यूटन मीटर। अब हम एक काम करते हैं, इनकी जो पावर्स को कंपेयर करके देखते हैं, अगर Hyundai की Creta या Seltos वगैरह के साथ में, इवन Kushaq के साथ में और आपकी Taigun के साथ में, तो अगर आपको सच में ड्राइविंग से प्यार है तो आपको ये वाली गाड़ी चलाने में मज़ा नहीं आएगा अगर आप नॉर्मल neodrive वाले इंजन की बात करते हो। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आप लुक पे जा रहे हो, साइज़ पे जा रहे हो और उसके साथ में आपको Better माइलेज चाहिए, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कार कितनी अच्छी चल रही है, कितनी उसमें पावर होनी चाहिए, तो आप neodrive वाली ले सकते हो। प्लस वो लोग इसको ले सकते हैं जो इस टाइम पे Brezza का अपर मॉडल ले रहे थे, और अगर इसका base model उस रेट में आ जाता है Brezza के टॉप मॉडल्स के रेट में, तो उनके लिए Better चॉइस है। लेकिन अगर आप उन वाली ऑडियंस को छोड़ दो और आप उन लोगों में से आते हो जिसको यार गाड़ी चलाने में मज़ा है, ज़्यादा परफॉर्मेंस हो, ज़्यादा आउटपुट हो इंजन का, तो आपको देखनी चाहिए गाड़ी Hyundai Creta, आपको देखनी चाहिए Seltos, Taigun और आपको Škoda Kushaq। ये गाड़ियाँ काफ़ी अच्छी हैं इनको ड्राइविंग के हिसाब से। अगर आपको ज़्यादा पावर चाहिए तो आप इनके टर्बो ऑप्शन ले सकते हो, ये आपके Seltos और Creta के अंदर आता है। अगर आपको डीजल ऑप्शन चाहिए तो वो भी आपके Seltos और Creta के अंदर आता है। इतना ही नहीं, अगर आपको पेट्रोल इंजन के ऑप्शन चाहिए तो आप एक काम कर सकते हो, Škoda और Volkswagen के GT line देख सकते हो, उनकी पावर फिगर्स काफ़ी अच्छी है। उनके जो नॉर्मल वन लीटर वाला इंजन है वो भी काफ़ी अच्छी पावर फिगर देता है, उसका टॉर्क भी काफ़ी अच्छा है। तो ये गाड़ियाँ ड्राइविंग में काफ़ी अच्छी है। अब बात ये उठती है कि जब आप 12 से लेके 20 लाख तक के मिड साइज एसयूवी ले रहे हो, आप उम्मीद करते हो कि आपको अंदर प्रीमियम फील आए, उनका Interior काफ़ी अच्छा फील दे। तो ऐसी कौन सी एसयूवी है जिनके अंदर आपको प्रीमियम फील आती है? तो मैं आपको बताता हूँ,
Hyundai Creta और Seltos. ये एक्चुअल में जो इस टाइम पे इतना बिक रही है ना, वो इसीलिए बिकती है क्योंकि वो अंदर प्रीमियम Interior देते हैं। तो इनसे अच्छा कोई इस टाइम पे फील देता ही नहीं Interior की अगर हम बात करें। वहीं अगर इनको कंपेयर करते हैं Hyryder के साथ में और Grand Vitara के साथ में, तो उसके हमने इस टाइम पे शोरूम वगैरह के अंदर प्लास्टिक वगैरह फील किए। अंदर कहने के तो सारे Features हैं, आपको 360 डिग्री कैमरा है, एचयूडी सब कुछ मिल जाता है, लेकिन क्या एक्चुअल में वो प्लास्टिक और जो फील वो इतना अच्छा है? तो मेरे पर्सनल ओपिनियन में वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है अगर उसको कंपेयर करते हैं अगर हम Creta और Seltos के साथ में।
इतना ही नहीं, अगर आप डीजल का ऑप्शन देख रहे हो तो आपको Grand Vitara और Hyryder के अंदर डीजल का ऑप्शन नहीं मिलता। तो मैं आपको कुल मिला के एक बात बताता हूँ, अगर आपके माइंड में एवरेज है 28 तो आपके पास केवल एक ही चॉइस है, आप स्ट्रॉन्ग hybrid बिल्कुल ले लो। लेकिन आपको लगता है कि आपको Brezza का टॉप मॉडल नहीं लेना, तो आप एक काम कर सकते हो, उसी बजट के अंदर हो सकता है कि इसका base model मिल जाए आपको, तो आपके लिए वो बेटर चॉइस होगी। सो फ्रेंड, ये थे मेरे ओपिनियन। अगर आपको स्ट्रॉन्ग hybrid वाला इंजन नहीं चाहिए, अगर आपको पावर चाहिए तो ये वाली गाड़ी आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको माइलेज चाहिए तो आपके लिए स्ट्रॉन्ग hybrid है। अगर आप जा रहे थे Brezza वगैरह के साइड में, आपका बजट था 12 के आसपास, तो आप इसके base model ले सकते हो। बाकी जितने लोग हैं उनके लिए मेरे को लगता है ये Creta, Seltos, Taigun, Škoda और ये आपके और Astor, ये काफ़ी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं।
उसके अलावा जो अभी Seltos का facelift आने वाला है, तो उसका एक वीडियो निकल के आया है जिसमें आपकी पुराने वाली Seltos और नए वाली जो अभी आ रही वो दोनों साथ पे साथ में खड़ी हैं। तो आपके लिए मैं वो वीडियोस के अंदर छोड़ के जा रहा हूँ। प्लस कुछ फोटोज इस टाइम पे जो नई Creta आने वाली है वो भी मैं इसके साथ आपको दिखाने वाला हूँ। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है तो यार please like this video and subscribe my channel MotoDocker. Thank you so much for watching this. Bye bye, take care.